Hello friends, welcome back to my channel. आज हम street style 4 varieties of dosas बनाएंगे जो कि बहुत ही डिलीशियस और यमी बनते हैं। सबसे पहले हम कैरामल Dosa बनाएंगे जो कि शुगर से बनता है। यहाँ पर हम सबसे पहले डोसे के बैटर को नॉर्मल डोसे की तरह फैला लेंगे और ऊपर से शुगर डाल देंगे। इस डोसे को हम मीडियम फ्लेम पर ही पकाएंगे, ना ज़्यादा हाई पर पकाएंगे और ना ही लो पर। जैसे ही शुगर मेल्ट होगी हम उसके ऊपर थोड़ा सा देसी घी डाल देंगे और लो फ्लेम पर जब वो गोल्डन ब्राउन कलर का टर्न हो जाएगा हम फ्लेम को बंद करके इसको निकाल लेंगे। ये देखिए, क्रिस्पी और यमी सा कैरेमल Dosa तैयार है। अब हम दूसरा Dosa बनाते हैं जो कि पनीर Dosa है। ये मुंबई में स्ट्रीट स्टाइल बनता है, बहुत ही यमी और डिलीशियस है। नॉर्मल डोसे की तरह हमने एक डोसे के बैटर को फैला लिया है और ऊपर से हम डाल देंगे थोड़े से अनियंस, थोड़े से बेल पेपर्स, रेड, ग्रीन और येलो, जो आपके पास अवेलेबल हो आप वो डाल दीजिए। मैंने सिर्फ रेड एंड येलो डाला है। और अब हम ऊपर से डाल देंगे थोड़ा सा फ्रेशली चॉप्ड धनिया और यहाँ पर हम डाल रहे हैं शेज़वान चटनी। अगर आपके पास अवेलेबल ना हो तो आप टोमेटो सॉस, मिंट चटनी, अचार का मसाला जो भी अवेलेबल हो वो डाल सकते हो, या फिर मैसूर मसाले डोसे की चटनी भी डाल सकते हो। यहाँ पर हमने पाव भाजी मसाला डाला है 1 टीस्पून। स्पाइसेस और चटनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग चेंज कर सकते हैं। हमने ऊपर से थोड़ा सा बटर भी डाल दिया है। आप चाहो तो इसको इस तरह से मैश कर लीजिए जिस तरह से मैं कर रही हूँ डोसे के स्पैचुला से, या फिर आप पोटैटो मैशर की मदद से भी इसको मैश करके इस तरह से फैला सकते हो। जैसी आपकी मर्ज़ी आप वैसे कर लीजिए। ये अच्छे से फैल गया है। अब हम ऊपर से इसके ऊपर छोटे छोटे पनीर के क्यूब्स डाल देंगे, या फिर आप ग्रेट करके भी डाल सकते हो, ये आपकी अपनी चॉइस है। मुझे पनीर का क्रंचीनेस पसंद है तो मैं इसी तरह से बाइट साइज़ में चॉप करके डाल दूँगी। और पनीर को भी मसाले के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस तरह से सारे मसाले कोट हो जाएंगे पनीर पर भी। मैंने एक फोक की मदद से इस तरह से सारे मसाले को पनीर के साथ मिक्स कर लिया है। लो फ्लेम पर हम इसको पकाएंगे। जैसे ही ये गोल्डन कलर टर्न हो जाएगा एक तरफ, हम इसको निकालकर गर्मा गर्म सर्व कर लेंगे। ये देखिए, नीचे से ये गोल्डन कलर आना शुरू हो गया है। अब हम इसको सर्व कर लेते हैं।
ये लीजिए, पनीर Dosa एकदम तैयार है। अब हम तीसरा Dosa बनाते हैं जो कि एग Dosa है। यहाँ पर हम एक बाउल लेंगे, इसमें थोड़े से अनियंस और बेल पेपर्स डाल देंगे और थोड़े से फ्रेशली चॉप्ड धनिया डाल दें और स्पाइसेस आप अपने चॉइस के हिसाब से डाल सकते हो। मैंने यहाँ पर थोड़ी सी हल्दी, थोड़ा सा नमक, रेड चिली फ्लेक्स डाले हैं और थोड़ा सा ब्लैक पेपर पाउडर डाला है। और ऊपर से हम एक अंडा तोड़कर डाल देंगे और इन सारी चीज़ों को एक बार मिक्स करके इसको साइड पर रख लेंगे। यहाँ पर हमने नॉर्मल डोसे को फैला लिया है इस तरह से और ऊपर से इस एग मिक्सचर को डालकर डोसे पर अच्छी तरह हर तरफ से फैला लेंगे। ये देखिए, ये अच्छे से फैल गया है। अब हम इसको मीडियम फ्लेम पर पकने के लिए रख देंगे। आप चाहो तो इसके ऊपर एक लिड लगाकर बंद करके भी पका सकते हो या फिर इसको फ्लिप करके दूसरी तरफ भी पका सकते हो। ये देखिए, ये एक तरफ पकना शुरू हो गया है। हम ऊपर से थोड़ा सा बटर डाल देंगे। ये लीजिए, देखिए दूसरी तरफ कितने अच्छे से क्रिस्पी गोल्डन कलर आ गया है। अब हम इसको सर्व कर लेंगे। ये लीजिए, एक Dosa तो तैयार हो गया है। अब हम चौथा Dosa बनाएंगे जो कि कैश्यू Dosa या फिर काजू Dosa है। इसको भी हमने नॉर्मल डोसे की तरह फैला कर रख लिया है। ऊपर से थोड़े बेल पेपर्स डाल दिए हैं, अनियंस भी डाल दिए हैं और थोड़ा सा फ्रेशली चॉप्ड धनिया डालकर हमने ऊपर से थोड़ा सा अचार का मसाला डाला है। जैसे कि मैंने आपको कहा था कि आप कोई भी चटनी का इस्तेमाल कर सकते हो, जैसे कि मैसूर मसाला डोसे की चटनी, मिंट चटनी, जो आपके पास अवेलेबल हो वो डाल दीजिए। मैंने यहाँ पर नॉर्मल पिकल का मसाला लिया हुआ है, वो डाल दिया 1 टेबलस्पून। और हम ऊपर से डाल देंगे कैश्यू नट्स, क्योंकि एक काजू का Dosa है तो हम खूब सारे काजू डालेंगे छोटे छोटे चॉप करके। और अब हम इस टॉपिंग को भी नॉर्मल टॉपिंग्स की तरह फैला लेंगे थोड़ा सा बटर डाल के। ये लीजिए, ये अच्छे से फैल कर तैयार हो गया है। अब हम इसको मीडियम फ्लेम पर ही पकाएंगे। ऊपर से थोड़ा सा पनीर भी ग्रेट कर लेंगे या फिर आप चीज़ भी ग्रेट करके डाल सकते हो। अगर आप चीज़ डाल रहे हो तो फ्लिप मत कीजिए, वरना सारा चीज़ नीचे तवे पर चिपक जाएगा। ये लीजिए, काजू Dosa यानी कैश्यू Dosa एकदम तैयार है। बहुत ही डिलीशियस और यम्मी बनता है। आप ज़रूर ट्राई करिए इन डोसों को, बिना चटनी किसी के साथ भी सर्व कर सकते हो, एज अ इवनिंग स्नैक या फिर ब्रेकफास्ट की तरह। अगर आपको ये रेसिपीज़ अच्छी लगी हो तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और इस वीडियो को शेयर ज़रूर करिए और साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही बेल आइकन को भी क्लिक करिए, इससे आपको मेरे हर वीडियोस के नोटिफिकेशंस मिल जाएंगे। अच्छा, तो फिर मिलते हैं एक और वीडियो के।